दोस्तों, Kalki मूवी पर आया SS Rajamouli साहब का रिएक्शन। आखिरकार SS Rajamouli साहब ने क्या बड़ी प्रतिक्रिया दी है Kalki मूवी को लेकर, जानकर आप भी चौंकने वाले हो। सबसे पहली बात आपको बता दें कि SS Rajamouli साहब ने जिस फिल्म को ये कह दिया कि भाई वर्ल्ड का क्लास मास्टरपीस फिल्म है, यानी कि कहा जा सकता है कि वो फिल्म जो है बॉक्स ऑफिस पर तहलका मचाने वाली है, क्योंकि वो काफ़ी आ, कहा जाए तो विजनरी डायरेक्टर हैं और काफ़ी जाने माने डायरेक्टर हैं। कहा जाता है कि साउथ इंडस्ट्री में जब अगर जब इंडियन सिनेमा का अगर हम इनोवेटिव प्रोजेक्ट की बात करें कि इंडियन सिनेमा में अगर इनोवेटिव प्रोजेक्ट का जो नींव है अगर किसी ने डाला है तो SS Rajamouli साहब ने ही पहला कदम उन्होंने डाला था, बाहुबली से उन्होंने शुरुआत करी थी। जी हाँ, तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो वो एक विजनरी डायरेक्टर माने जाते हैं और ऐसे में उनका रिएक्शन काफ़ी मायने रखता है। जी आपको बता दें कि SS Rajamouli साहब ने हाल ही में इसका ट्रेलर देखा, जिसके बाद उन्होंने इसको लेकर अपना रिएक्शन भी शेयर किया। उन्होंने कहा कि काफ़ी वर्ल्ड क्लास मास्टरपीस फिल्म है, मैंने ट्रेलर देखा और स्टोरी लाइन काफ़ी इम्प्रेसिव लगी। उन्होंने कहा कि ये फिल्म फ्यूचर और माइथोलॉजी का को मिक्स करती है, जो कि काफ़ी यूनिक और इंगेजिंग है, जो कि ऑडियंस को बांध के रखने वाली है। यानी कि ऑडियंस जो है हर सीट नहीं छोड़ेगी, ये नहीं होगा कि भाई सो जाएंगे, बल्कि काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी उन्होंने कह दी है। साफ लफ्जों में कहा जाए, उन्होंने Prabhas को बाउंटी हंटर के रोल में देखा और Amitabh Bachchan साहब जो कि अश्वत्थामा का रोल उन्होंने निभाया है, उनका कहना है कि ये शायद रोल जो है अमिताभ सर के अलावा कोई और निभा ही नहीं सकता, इमेजिन भी नहीं किया जा सकता कि कोई और इस किरदार को निभा सकता है। जी हाँ, अश्वत्थामा का किरदार काफ़ी कहा जा सकता है कि काफ़ी टफ भी है और काफ़ी चैलेंजिंग रोल भी है। इस रोल को करना इतना आसान नहीं है। तो ऐसे देखा जाए तो अमिताभ सर ने काफ़ी बेहतरीन तरीके से इसको निभाया है, इसकी काफ़ी सराहना की। साथ ही साथ Kamal Hasan साहब जो कि इसमें एंटागोनिस्ट प्ले कर रहे हैं, जो कि विलन का किरदार निभा रहे हैं, जो कि उनका छोटा सा सीन देखने को मिला, उनको लेकर कहा कि भाई काफ़ी इम्पैक्टफुल रहा, जो कि और भी ज़्यादा लोगों को इस फिल्म को अपने सिनेमा घर में केंद्रित करने के लिए और उन्हें आकर्षित करने के लिए प्रेरित करेगी। इस तरह का प्रतिक्रिया जो है SS Rajamouli साहब की तरफ से इस फिल्म को लेकर मिला है। वैसे देखा जाए तो कहीं ना कहीं ये फिल्म जिस तरह की रिएक्शंस अभी पब्लिक की तरफ से देखने को मिल रही है, चाहे वो बड़े डायरेक्टर हों चाहे बड़ा सेलिब्रिटी हो, उसे देखने के बाद कहा जा रहा है कि भाई ये फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर तहलका मचाने से कोई नहीं रोक सकता। साथ ही साथ Kamal Hasan साहब का भी लुक जो है ना फैंस के बीच जो है काफ़ी ज़्यादा गूज़बम्प क्रिएट कर रहा है, काफ़ी गूज़बम्प सा कि भाई कितना पावरफुल कैरेक्टर होने वाला है, जहाँ आप सोच भी नहीं सकते हो। साथ ही साथ राजामौली साहब ने नाग अश्विन जो कि डायरेक्टर हैं इस फिल्म की, उनकी भी काफ़ी सराहना की, उनकी काफ़ी तारीफ़ की कि उन्होंने जिस तरह का वर्ल्ड क्रिएट किया है और जिस तरह से उन्होंने हर चीज़ को डिज़ाइन किया है, चाहे वो साउंड डिज़ाइनिंग हो, कॉस्ट्यूम डिज़ाइनिंग हो, काफ़ी बेहतरीन तरीके से उन्होंने ये सारा काम किया है।
और माइथोलॉजी, फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी को मिक्स करते हुए ऑडियंस के सामने एक नया वो कॉन्सेप्ट लेके आ रहे हैं जो कि इंडियन सिनेमा का एकदम एरा चेंज कर देगा। इस तरह की जी हाँ वो रिएक्शंस रहे हैं। और उन्होंने एक छोटा सा कोट भी अपने सोशल मीडिया अकाउंट पे शेयर किया है, उसका ट्रेलर का लिंक शेयर करते हुए इस तरह से वहां पर भी थोड़ी बहुत बातें शेयर करी है, जिसका कटआउट भी अपने स्क्रीन पर देख सकते हो। वैसे दोस्तों आप क्या कहना चाहते हो? कल्कि का अगर आपने ट्रेलर देखा होगा तो आपको लग ही गया होगा कैसी फिल्म होगी। वैसे आप लोग कितने एक्साइटेड हो, क्या ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर झंडे गाड़ेगी या नहीं गाड़ेगी? नीचे कमेंट्स में अपने रिएक्शन जरूर दीजिए। मिलते हैं रिपोर्ट में जो कि होगा आपके लिए काफी खास।